गंटी तो माइक्रो फाइन नमस्कार न्यूस बिलेटिन मा आपनू स्वागाच छे हूच्छू पंकच शर्मा शरुवात करिशू अतिक पर सकन जाथी अम्दबाद मा अतिक एहवद पर सकन जानी तैयारियो अतिक ने लेवा माटी यूपी पोलीस पहुची छे साबर मती जेल उमेश पाल केस मा प्रयागराजनी स्पेशल कॉर्ट 28 मार चे आपसे फैसलो अतिक अने अश्रफ ने सजा मर्वू लगबग नकी छे बने भाईयोंने पहली बार कोई केस मा सजा मर्षे उमेश पाल हत्या केस मा आरोपी छे अतिक अहमद अम्दवाद थी प्रयागराजनों बारसो थी तेर सो किलोमेटर नो रस्तो शे ब्यस्पी दारसब्यर राजुपाल मडर केस ना साक्षी उमेश पालनू अफरण 2006 मा थयू हतु आ अफरण केस मा साक्षी ना बनवा तेमनू अफरण करायो हवानी उमेश पाले 2007 मा पूर्व सांसद अतिक अहमद अने तेमना भाई असरफ सामे फरियाद दाखल करावी हती आ केस मा 24 फेबरु वारिये उमेश पालनी घरनी बाहार हत्या करी देव मावी हत्या पहला आ केस मा उमेश पालनी जुबानी लेवाई चुकी हती आना अधारेज माफिया अतिक अहमद अने तेमना भाई असरफ ने सजा मर्शे ते नक्किय मनाई रही छे नोधमी है छे के प्रयाग राज मा 24 फेबरु वारिये उमेश पाल अने तेना बैग गनार्फ ने आरोपियो ये गोडी मारी हत्या करी हती उमेश पाल राजुपाल हत्या केस मा साक्षी पन हतो पदुमाहेती साथे संवादाता विभू पटेल अमारी साथे रुडा छे विभू हाल जिया समग्र हत्या केस छे तेने लईने अतिक एहमद ने लेवा माटे पोलीस जारे साबर मती पहुंची छे क्या रहे तेने लई जवामा आवशी शु आजे जी तेने अहीं थी कब जू मेड़ी लेश यूपी पोलीस पंकल जी चे रिती अतित एहमद बेजार ओगणिस थी साबर मती जेल मां बंध चे अने यूपी पोलीस छे तेने एक साबेजार साथ नो जे केस छे तेमा कोल जू माझे आने एक कोल जू करवा माटे लेवा माटे जे साबर मती जेल पोची छे वेहली सबार्थी ने जआ प्रोसेस चाली रही जे परनतु आप्रोसेस खुब लांबी ऊई जी अतित एहमद ने प्रोसेस थे रही जे करेंड के सुप्रीम कोट ना देस बाद हवे जे निचली कोट नो लही जावा मा पेस करवा मा नीचे त्यारे तेम लही जावा ना छे तो परमीशन छे ते साबर मती जहल मा थी मड़े छे के नहीं एक खुब महत्वनु जे करेंड करनेक वखद आरी ते ते वो निप पुछ परश करवा माठेक अथ्वा तो तेमने कोट मा रजुकर मा माटे लही जावा माठेनी प्रोसेस थाये लिचे परन्तु अवे बहली सबार्थी ना छे यूपी पोलिस छे ते आवी पोची छे ना आप जोई पन सको जो क्या गाड़ी छे ते यूपी नीचे यूपी 70 AG 4036 नीचे गाड़ी छे ते बहली सबारे साबर मती जेल चे ते पोची छे अने तेना जे पोलिस उनना उच अधिकारियो छे तेमनी साथे एक ट्रक्रिया चे ते करी रहा चे पूछ परस करी रहा चे अवे अतितनी पूछ परस्पन करवा माँ से तेले महत्वन ये रेशे के पंकज जरे अतितनी लही जाओ माटे नी पर्मिशन मड़े छे के नथी मरती पची यूपी पोलिस देने वीडियो कॉन्परंस ना माध्यम थी कोट मा रजू करे छे के ने ये तमाम बाबत जोवान नी रेशे परन्तु हजू पने उलागे छे के बेथी त्रण कल लाक नों समाई जेते वीती जसे जी अवीडियो खास्तो जे अतिक एहमद छे जे साप सूटरों हता के जिमने गोडिबार करे हो तो अने उमेश पाल नी हत्या करी हती शू आ साप सूटरों अतिक एहमद ना म अने अने अलग प्रोसेस होई जे तो ये प्रोसेस प्रमाण हवे जे अतितने ने आही ती लही जावनी पर्मिशन आपे छे के नहीं एह पेला खुब महत वनुझे पूछपरस पर एकला माटे करशे के यूपी पोलीस ने पन एभी संका छे के साबर मती जेल मां बेसे आने ते वह इस तड़ी अंत्र रच्यू छे एटले के ते वह नी पन तपास करशे आने पूछपरस छे अती चाली रही छे जी विभू आभार माही तियाफवा माटे तो अतीक एहमद नो कब्जों लेवा माटे हाल तो यूपी पोलीस खा संदवाद दसावर मती जेल खाते आवी पोँची छे अने जी प्रक्रिया छे जे आरोपी छे तेने लई जवा माटे नी ए प्रक्रिया थोड़ी लामी चाली अने हवे बात करीशू लांच मौत अने माथाकूत नी राजकोट माँ CBI नी रेड माँ आप घात मामले हवे तापास नो दमदमाट शरू थे हो छे लांच माँ पकडायला अधिकारी नी हवे पूचपरच जे करनार हतो तेनी पन हवे तापास था शे जावरी मल विश्नोई नी पूचपरच करनार टीम नी तापास कर्वा माँ गैकाले लांच लेता पकडायला हथिकारी आप घात करेली तो हतो CBI नी टीमे 5 लाख नी लांच लेता विश्नोई ने पकड़या हता जावरी मल ना आप घात बाद परिवार जनोए गंभीर आक्षेपो करिया मानसिक त्रास बाद आप घात कर्यानो आरोब हतो आक्षेप इसके तो हाई कोट के जजज के मतलब अधीन इसकी जाच हो जिससे मामले का खुला सा होगा किसको डिटेन किया था किसने पैसे दिये तो सब आगे कभी से अभी तो सुप्रियम कोड़ का जज्ज या ही कोड़ के डिरेक्शन के अंदर इसकी पूरी कमेटी बन करके इसकी जांच हो यह बहुत बड़ा स्केंडल है और हमें कोई इसमें बिल्कुल भी मतलब हम एक परसें अभी तक मैंने कहीं पंचना में में कहीं भी सिनक्त पे अभी तक साइन नहीं किया है इसकी वज़ाई यही है कि हमें संतुष्ट किया जाए और जो कस्टेडी के अंदर मोहत हुए आदमें की उस पे मुगतमादर जो कारवाई हो दो राज़गोर्ट लांच माा पकड़ाईला अधिकारी ना अभघात केस मा नवा नवा खुलासा थे रहा चे पुत्रो ना जे सुत्रो आवी रहाचे, सुत्रो जे माहिती आपी रहाचे ती प्रमाणे मृत्वक अधिकारी बिश्णोई ना घरे CBI नी टीमे तपास माटे जारे पहुची त्यारे तेमना परिवार जनोई रूपयानो थेलो बाजुना फ्लेट नी बालकनी मा नाक्यो हतो जे बाद जे फ्लेट मालिक नी बालकनी मा रूपया भरेलो थेलो नाक्यो हतो तेनी जान CBI ने कराई हती आ समगर घटना आंगे हजुसुदी CBI नी टीम मीडिया समक्ष सत्ता आवनारी 17 एप्रिल ना रोज योजानार सौराष्ट्र तामिल संगम कारिक्रम अंतरगत एक कारिक्रम योजायो त्यारे प्रधानमंत्री मोधिये बन्ने राजुना संगम ने बिर्दाव्यो छे गुजरात ने तमिल नाडु वच्चे सधियो पहला उद्भवेला बंधन ने मजबूत करी रहुँछे कारिक्रम जग्दीश विश्वक्रम दर्षनाजर दोर्ष उपस्तित रहा तमिल नाडु मा तामिल महिलाओ साथे गरबा नो जे राज सले गरबा छेते नी धूम पने जोबा मने सवराष्ट्र तमिल संगम कारिक्रम नो पिया मोधिये करेव लेख आगामी महिने गुजरातना विबी द्विस्तार मा उजवनी सवराष्ट्र तमिल संगम सब्तर्थी 3 सेप्रिल सुधी चाल शे सदियो पहला सवराष्ट्र ना अनेक लोको तमिल नाडु गया आयोजन माटे अने मने अनेक लोको ये पत्र लख्यो छे हजार वर्ष बाद पहली वार को ये आंगे विचारी उचे एक भारत सुरेष्ट भारतनी भावना मजबूत करेशे अगले महिने गुजराष्ट के विविन हिस्सों में सवराष्ट्र तमिल संगमम होने जा रहा है सवराष्ट्र तमिल संगमम 17 से 30 अपरिल तक चलेगा मन की बात के कुछ रोता जरूर सोच रहे होंगे कि गुजरात के सवराष्ट का तमिल नाडू से क्या समंध है दरशल सदियों पहले सवराष्ट के अनेकों लोग तमिल नाडू के अलग-अलग हिस्सों में बस गए थे ये लोग आज भी सवराष्ट्री तमिल के नाम से जाने जाते हैं उनके खानपान, रहनसन, सामाजी के समस्कारों में आज भी कुछ-कुछ सवराष्ट्र की जलग मिल जाती है मुझे इस आयोजन को लेकर तमिल नावड़ी से बहुत से लोगों ने सरहाना बरे पत्र लिखे है मदरई में रहने वाले जय चंदरन जीन ने बड़ी ही भावुक बात लिखी है उन्होंने कहा है कि हजार साल के बाद पहली बार किसी ने सवराष्ट्र तमिल के इन रिष्थों के बारों में सोचा है हवे बात करी शूप कोरोना रिटन नी सूरत शहर मां सतत वधी रहा छे कोरोनाना केस गईकाले सूरत शहर मां 25 केस नो धाया 25 केनी साथेज कोरोनाना सीजन ना कूल केस 113 थे गया शहर मां हाल एक्टिव केस 114 थे आ छे त्रोन दर्दियों हाल होस्पीटल मां सारवार हेठर छे सूरत मां कोरोनाना केस वधी रहा छे त्रोन दर्दियों सूरत मां हाल होस्पीटल मां सारवार हेठर छे हाल सूरत शेहर मां फूल एक्टिव केस 114 थे आ छे त्रोन दर्दियों सारवार होस्पीटल मां सारवार होस्पीटल दर्दियों सारवार हेठर छे दिवसने दिवसे कोरोना केस ना आखडा मां सतत वधारों थे रहो छे जनाली दे सिविल होस्पीटल तंत्रपन एक्टिव मां आविए उछे सिविल होस्पीटल मां सौ बैड़नों आइसोलेशन गोर्त यार करी दिवायो छे कोरोना साथिनी जंग लड़वा हाल आरू के विभाग सज्ज बनी गए उछे राजकोट मां कोरोना केस चे एस सो ने पार पहुंचिया छे राजकोट सहर मां सुनिया केस हता राजकोट सहर कोरोना मुगत हतु परन्तु हवे धिमेदी में फरी परिस्तिती बड़वती चाहिए धिमेदी में फरी कोरोना केस वधी रहाँ छे खास करीने जैचे कोरोना केस वदता आरोग्यो विभाग पहुंचिया बिल्डिंग छे सो बेड ही वाँ आजी खास रिजरो राखो मावी चे खास करीने आज ए कोईड होस्पिटल जै होस्पिटल ना तियार जैचे संपुनरी ता तियार करवा माय विर चे ऑक्सिजन ना बाटला सहीद कोरोना केस वदी रहा चे, सिविल होस्पिटल मा कोरोना पॉजिटीव आवी रहा चे, साथ दर्वियों पॉजिटीव दाखल थे आचे मात्र आत महिनानू बाड़क कोरोना पॉजिटीव आवी छे, आव बाड़क ने हाल ओक्सिजन पर सार्वार हेठर रखायू छे, सिविल होस्पिकल मा बाड़क मी सार्वार चाली रही छे, सिविल मा कोरोना बर्गिल संख्या पॉण हवे वदती जै रही छे में बाड़क ने पॉजिटीव आव करें चार महिला हो चे छे रही पूरुष्ट शे चैत्री नवरात्री ना पांचमा नोर्थी पावगण मा भक्तोनु घुडापूरू मट्यू। पंचमहाल जिल्ला ना गोध्रा मा महाकाडी माताजीनु मंदीर आवेलू छे लोकवायकानू सार गोध्रा महाकाडी मंदीर मा बिराजमान महाकाडी मा पावागर्ती स्वेम आवीने बिराज आहता। दर्म्यान मढ़ी आवेहता जिदी पूरातत्व विभागे कचरेनु बातकाम पन बंद कराव्या। नवरात्री दर्म्यान माताजीना उभास्वरूपे पन दर्शन करी भक्तो धन्यता अनुभावेशे। महाकाडी मंदीर मा पावगर्त वाली आई श्वयम बिराज मान थाया छे आ स्वयम बू मंदीर छे। आई खोदकाम करवा मा आवियो त्यारे महाकाडी मंदीर ना पुझूना आउशेशों मढी आविया छे। अनि ती आउशेशों साबित करे जे क्या मंदीर केटलू जुनू छे। चैत्री नवरात्री मा लोगडाउन मा कई रिते हुआई आयो एज मने नधी खबर पन माना जाशिरवात्ती आजे मारी पासे गणू बदू छे। बद्दाज दुखोनू निवारन आमाताजी यहां मंदीर मा तमें पगला भरो और बद्दाज भक्तों नी बद्दी मनो काम नाई यहां पूर्णा थाए छे। बद्दाज मा बे फिरो नौ चंदी थाई छे। एक आसो नवरात्रम और एक चैच्री नवरात्रम आाठमना दिये चे। नहीं पभलिक एटली बद्दी आवज छे तमारे पावागर जिवूत काम ही चाले चे। गुद्राना माकाली मा सेम पावा गड़ती पधारेला माकाली माँ छे अने गुद्राना अज्जारो बक्तो आमंदी माद अर्शन करवावे छे नियमनी हरेक मनो कामना पूल न थाए छे महिसानाना एठोर गामे त्री दिवस्य मेडानू आयोजन छे गामना वडिलो औने नायको भेगा मडी आखा वर्ष नो वर्ता रोकाड़े छे चैत्रसूद त्री ज चोथ अने पाचमन दिवस्य मेडो योजाए छे फूल अने अनाज पर्थी आवतू आखू वर्ष जोवामा आवे छे शुकन मेडा दर्म्यान एठोर गाम्मा खेती वेपार धन्दो अने रोजगार बंद रहे छे शुकन प्रमाणे तलाटी शाही कलम थी शुकन लगता जाए छे त्री दिवस्य मेडा दर्म्यान रात्रे भवाईनो कारेक्रम पाणे यो जाए छे चैत्रसु चोतना दिवसे वर्ष्णो वर्तालों निकलवामा आवे छे अने वर्ष्योती आ प्रथचाली आवे छे आवनारू वर्ष केवू रहे से ये वर्तालों ना आधारे कमिटी नक्की करती हो आए छे राजिना वदू समाचारोपन अजर करेशू हालोकाईशू एक ब्रेक माटे प्रेक बाद एक महत्वपुल खबर आवे नीचे सूरत थी ओनलाइन गेम रमनारा सावधान रह जो सूरत मा युवक ने ओनलाइन गेम रमवी भारे पड़ी गई फ्री गेम रमवाना चक्करमा 85,000 रुपया घुमावया अफरन करी 85,000 रुपया पड़ा भी लेवाया गोवा फरवा गया त्यारे कुबेर एक्सचेंज नामनी एपनी अपाई हती लिंक फ्री गेम नी वाद करी 7 लाख रुपयानी उग्रानी करी सुरत पहुचे बाद युवक नुआ फरन करायू साइबर पूलिस से 21 लोकों सामे फरियाध नोधीशे मान नर्मदानी 55 परिक्रमा करवा माटे दूर दूर थी भावी भक्तों पहला दिवस्तीज उम्टी रहा छे त्यारे तंत्र द्वारा परिक्रमाने लईने कोई सुविधा ना करता भक्तों मा रोश जवा मड़ी रहा छे सामे पार जवा माटे नावडियों नी पन पूर्ती व्यवस्तार नहीं होवानों आक्षेप कर्यो भक्तों जीवना जोखा में नदीमा चाली ने नदी पार करवा मजबूर बनया त्यारे सवाल छे के कोई घटना घटे तो तेना माटे जवाबदार कोण दूर दूर थी भाविक भक्तों अहिया परिक्रमा माटे आवी रहा छे नदी सामे पार जवा माटे नी व्यवस्ता न थी जेथी आ एक हंगामी धुरणे व्यवस्ता त्याना स्थानिक लोकोए भेगा मडिने करी छे आणदी जिलानों खेडूत गाया धारीत खेती करी कमानी करी रहा छे महारा लिम्बूनी वाड़ी वीश्विगोनी से अने 2013 साल थी करूछु अने गाय अधरीत कुद्रती खेती करूछु अने ड्रिप एरीकेशन दी पाणी आपूछु अने हमनों जे राज्य सरकार केंदर सरकार जे नवो नी विचार लाई शे एना अधरीती खेती करूछु बनास काथाना दियोदेर तालोकाना नवा गामना मोटा भागना घरो मा थी चूलाओ निवरुत थे गया शे। माथी मुक्ती मिडवी छे, केंदर सरकार द्वारा गामणाव माथी उकरणा प्रथा नाबूद करी गामने स्वच बनावा अने पशुवना छाण ने बायो गैस अने जैवी खातरमा रुपान तरित करी वातावरनने प्रदूशन मुक्त बनावाना उद्देश थी गोबर गैस प्रोजेक्ट अमलम मुकायो नवा गामना लोको ए सरकार ना प्रोजेक्ट ने वधावी गोबर धन योजना हेठण पोताना खेतरों मा प्लान्ट स्थापियो शे आ गामना लोको धुमाडा अने कोई पन खर्च भीना रसुई बनावे शे जिल्ला क्रोम विकास एजनसी ना शहे भुआईन गोबर पशुपालक ने मिटिंग करिण माहेत याले थी ये मना दवरा शरकारदवारा बनावा माया हि Shaun ब हरोबर मुधी शरकार, क्यांद्रशरकारदवारा जिस बनें अलोकई खेण टोई उन्हों पर रस्वह ना हारी थाया साख रहा है जिसे आपढें आपण ताना रोज मरोज नाजे कामगीरी छे रोज मरोज नी जेमना कीचेन नू कामगीरी छे माउच थेई शके छे हालेक महत्वपुन खबर आवी रही छे मावठाने लईने ओगं 30 मार्च थी फरी मावठानी शकेता हम अमान भी भागे पाण प्यास्ति करी छे 39-30 मार्च आपने दिवस राज्यना अनेक विस्तारों मां कमो समी वर्साद थे शके छे वातावरन बदलाई शके छे 32 मार्थी द्वारका ज्यामनगर औने कच्छ मा आगाही छे जारे 33 मी मार्थी बनासकाथा साबरकाथा मा आगाही छे अने पोरबंदर अम्रेली सहीतना सवरास्वना घना विस्तारों मा कमो समी वर्साद मी आगाही छे जमा जुनागर द्वारका और कच्छ मो पर समा विस्ताई छे अथ तमाम विस्तारों जे छे तेमा बैदिवस मावथा नो मार रह चे वगंत्रीस अने 30 आप बनने तारीके मावथा नी शक्यताचे हवमान विभागे व्यक्त करी छे आगाही ओगंत्री सनेत्री स्तारीखे द्वारका जामनगर कच्छ मां साबरकाठा अने पोर्बंदर अमरेली जुनागर द्वारका अने कच्छ आविस्तारों मां बे दिवस लगातार कमोस्वमी वर्साद नी संभावना चे वातावन मां पल्टो आविश्र केशे अने केटलीट पाबुलेटिन मा तेरे आतलूच नमस्कार